हलो आज सवागत है आपका मेरे बिलॉग करना है ज्यक्त करणा सबसें यह और खेत प्शेए देख सकते हैं यह तो हम got a clean किंटल के बरबर हमने करली है और इतवे मेरे पीछ यह दिखाई दे रहा है आपको यह यह करला है तो फिसके अबरे तोड़ी के लिए है और इंसका धिक hij जाएंगे बाजार में बेचने के लिए और यह है जाके भी दौन ये इसको पुलते हैं हमारे मणाठी तोड़ी में तोड़ी है तोड़ी है तो चलिए और अंदर तोड़ रहे हैं तो वह मैं दिखांगा आपको अंदर नहीं तोड़ी है कि आप वीडियो में देख सकते हैं यह हमने करेला अभी तोड़ लिया है और इन्हें हमने 40-40 किलो के बोरी में भर दिया है और अभी कुछ हमारे खेत की वरकर अभी करेला तोड़ रहे है और देखिए दोस्तों अभी मैं करेले के उस छोटे-छोटे बोरियों को मैं अभी कंद्या पर उठा कर ले जाते हुए तो इनको खेत से सडक तक मुझे इसे उठा कर दे जाना पड़ता है और उसके बाद उनको अपने बाइक पर बांध कर हमें फोल्सिल मार्केट में दे जाना होता है तो आप देख सकते हैं मैंने एक करेले का एक बोरा आधा जो भरा हुआ वो मैंने खेत से बाहर लाग दिया रोड तक और अभी मैं उसको पूरा पोरे को अची तर दोस्तों पार्मर के जिंदगी तो ये बोरा आधा है इसलिए मैं अभी एक छोटे बोरे के करेले को वापर डाल रहा हूँ जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं और मैंने इसे उसको में डाल दिया है और थोड़ा आधाय डाल दिया है अभी मैं उसको सिधा करूंगा और ये कुछ करेले मेरे गिर गया है और ये करेले का फ्रेज दिकाए दे रहे है मेरे को और अभी मैं उसको थोड़ा दबा दबा के अच्छी तरह से फुल बोरा भर दूंगा और ये कुछ गिरी हुई करेले है जो मैं उठाऊंगा और इनको मैं अच्छी तरह से इस बोरे को हीला हीला के भरूंगा कि अच्छी तरह से ये बोरा भरना चाहिए कि अच्छी तरह से ये बोरा भरना चाहिए। और गाइज अभी मैं फिर से उन छोटी बोरे को लाने जा रहा हूँ और उनको बाहर लाकर अपने गाड़े पर अभी मुझे बानना है उनको तो जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं वो मेरे बाइक और भी अम उस बड़े बोरे को जो हमने पूरे तरह से फिर कर दिया उसको हमने गाड़ी पर लोड कर दिया और अभी हम उसको बान देंगे रसी से अच्छी तरह ताकि वो रास्ते में कहीं गिर न जाए और उसके बाद उन्हें हम होल्चेल व्यापर एक पास ले जाएंगे तो हमने अभी एक साथ दो बानने का वीचर किया है गाड़ी पर त कर दो हमने तो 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 हमने त प्रूजल मत पाल